हेलो एंड welcome दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Defence Point पर। दोस्तों, काफ़ी लोगों का कमेंट्स आ रहा था कि sir Indian coast guard Navik GD और डीबी के जो एग्जाम होने वाले हैं उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर के जाने हैं, ठीक है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि कल जो है इंडियन कोस्ट गार्ड ने अपने Indian Coast Guard Navik GD और डीबी एग्जाम के लिए जो है एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिए हैं और 18 तारीख से जो है आप लोगों के एग्जाम शुरू हो रहे हैं, ठीक है। तो काफ़ी लोगों को जो है डाउट है कि उनको जो है एग्जाम सेंटर पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर के जाने हैं, क्या हमें मार्कशीट वगैरह भी लेकर के जाना है। तो आज के इस वीडियो में जो है कंप्लीट इसी चीज़ के ऊपर में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर से कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी प्रकार के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, जैसा कि अभी आप सभी लोग देख पा रहे होंगे कि मैं जो है अभी इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ही हूँ, ठीक है। और इंडियन कोस्ट गार्ड ने जो है अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर सारी चीज़ की इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाई है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, देखिए आप लोग देख पा रहे होंगे कि document requiring during various stage of exam, ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो Stage 1 के लिए जो है मैंने यहाँ पे खोल के रखा है कि आपको जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पर ज़रूरत होगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो आपको यहाँ पे रिटन एग्जाम में लगने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले अगर डॉक्यूमेंट की बात करें तो वो आपका है कलर प्रिंट आउट जो कि ई एडमिट कार्ड का होगा, ठीक है। यानी कि अभी जो है आप एग्ज़ाम डेट और एग्ज़ाम सिटी देख पा रहे हो, लेकिन जब आपका एग्ज़ाम होगा उससे 3 दिन पहले, यानी कि 18 तारीख से शुरू हो रहा है, तो पन-, 18 वालों का जैसे कि 15 तारीख को जो है आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। तो कंप्लीट एडमिट कार्ड आपको डाउनलोड करना है और उसकी कलर प्रिंट आउट जो है आपको यहाँ से डाउनलोड करके प्रिंट आउट करवा लेनी है, ठीक है। यानी कि आपका जो एडमिट कार्ड है उसका आपको कलर प्रिंट आउट लगेगा, ठीक है ना। तो आप लोगों को अपने एडमिट कार्ड की 2 कॉपी जो है यहाँ पे कलर प्रिंट आउट करवा लेनी है, ठीक है। 2 कॉपी आपको मिनिमम लेके जाना है, ठीक है। अब बात करते हैं photo ID card as maintained on application, ठीक है। यानी कि आपको जो है वो फोटो आईडी कार्ड लेकर के जाना है जो कि आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम में यूज़ ली थी, ठीक है। तो काफ़ी लोगों ने जो है एप्लीकेशन फॉर्म में यूज़ करते टाइम में जो है आधार कार्ड डाला होगा, पैन कार्ड डाला होगा, तो आप लोगों को जो है वही फोटो आईडी लेकर के जानी है जो आप लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम में यूज़ में ली थी। दूसरी आप नहीं लेकर के जाएंगे, एक्स्ट्रा के तौर पर आप लेके जा सकते हैं, लेकिन आप लोगों को वही एप्लीकेशन में जो आईडी डाली थी, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आप लोगों ने जो एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम यूज़ लिया था उसी को आपको लेकर के जाना है, ठीक है। तो भाई हो गया ये डाउट क्लियर। अब देखिए तीसरा पॉइंट जो कि दिया गया है कि एससी और एसटी कैंडिडेट अगर आप हैं, ठीक है, यानी कि अगर आप एससी एसटी से जो है आपने फॉर्म भरा है, ठीक है, Indian Coast Guard Navik GD और डीबी का, और अगर आप लोगों का घर जो है वो 30 किलोमीटर से दूर है, ठीक है, यानी कि आपके एग्जाम सेंटर जो भी दिया गया है उसमें अगर 30 किलोमीटर से आप जब भी दूर हैं, यानी कि एग्जाम सेंटर आपका दूर है, तो आपको जो है आपका कास्ट सर्टिफिकेट लेकर के जाना है, जिसकी 2 फोटोकॉपी आपको लेकर के जानी है और उसको जो है आपको सेल्फ अटेस्ट करना है, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट को जो है सेल्फ अटेस्ट करना है ताकि आप लोगों को जो है वहाँ पर ट्रेवल अलाउंसेस मिल सके। और आप लोगों को जो है ये फॉर्म भरना है, तो ये भी मैं आपको भर के दिखा दूंगा कि कैसे जो आपको यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने ये आपके एस सी एस टी के लिए जो है ट्रैवल अलाउंसेस फॉर्म डाउनलोड कर लिया है और आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि इसमें आप लोगों को क्या क्या चीज़ भरनी है, ठीक है। जब आप लोगों का एडमिट कार्ड आ जाएगा तो आपको जो है उसमें रोल नंबर मिलेगा, वो रोल नंबर जो है आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। सबसे पहले जो आपको यहाँ पे रोल नंबर फिल करना है, बैच नंबर आप लोगों को नहीं फिल करना है क्योंकि आप लोगों को बैच नंबर नहीं पता है, ठीक है। उसके बाद में जो है आप लोगों का नाम फिल करना है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो में दिया गया है, ठीक है। Candidate name as per call letter, ठीक है, यानी कि आपका जो एडमिट कार्ड में नाम है वही नाम आपको यहाँ पे फिल करना है। फिर से रोल नंबर आपको फिल करना है। उसके बाद में जो है आपके नियरेस्ट रेलवे स्टेशन या फिर बस स्टैंड का जो है आपको यहाँ पे नाम फिल करना है। और हाँ दोस्तों, आप लोगों के पास जो है बस या ट्रेन की टिकट ज़रूर से होना चाहिए ताकि आप लोगों को जो है वहाँ पर ट्रैवल अलाउंसेस मिल सके, ठीक है। अगर आप लोगों के पास टिकट नहीं होगी तो आप लोगों को जो है ट्रैवल अलाउंसेस नहीं दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में जो आपको यहाँ पे फिर, फिर से अपना नाम फिल करना है। उसके बाद में जो आपका अपना अकाउंट होल्डर का नाम फिल करना है जिस अकाउंट में आपको पैसे चाहिए, ठीक है। फिर आपको बताना है कि वो अकाउंट जो है किस टाइप का है, यानी कि सेविंग अकाउंट है या फिर करंट अकाउंट है, ठीक है ना। उसके बाद में जो है आपको अकाउंट नंबर देने हैं, आईएफएससी कोड देना है, बैंक का नाम देना है और ब्रांच की डिटेल देनी है, ठीक है, यानी कि आपकी ब्रांच कहाँ पर है, ठीक है। जैसे ही आप ये सब डाल दोगे उसके बाद में जो है आपको एक्चुअल ट्रेन फेयर जो कि आपको कितना चाहिए, यानी कि आपको जो है कहाँ से कहाँ तक आप आए हैं, यानी कि कौन सी जगह से कौन से जगह तक जो है आप एग्ज़ाम देने के लिए आए हैं वो आपको लिखना है। कौन सी क्लास में आए हैं, जैसे कि आप स्लीपर क्लास में जाओगे, ठीक है। उसके बाद में जो है आपको अमाउंट डालना है, यानी कि जो भी आपके टिकट में अमाउंट लिखा रहेगा वही अमाउंट आपको डालना है, ठीक है। अगर आप ट्रेन में जा रहे हो, ठीक है। फिर आपको जो है ट्रेन का पीएनआर नंबर डालना है, टिकट नंबर डालना है, ठीक है ना। और अगर आप लोग बस से ट्रेवल कर रहे हो तो देखिए आपको ये डालना है कि आप कहाँ से कहाँ तक जाओगे एग्ज़ाम देने के लिए, और उसके बाद में जो है आप लोगों को जो है कितना किराया आप लोगों का लगा है, ठीक है। और उसके बाद में जो आपका बस का टिकट आपके पास ज़रूर से होना चाहिए, ठीक है ना। तो आप लोग जो है टिकट नंबर डालोगे और उसके बाद में जो है आप टोटल यहाँ पे ऐड कर लोगे, ठीक है ना। और उसके बाद में जो है आप इसको फिल करके सिग्नेचर कर दोगे, ठीक है ना। तो ये जो है पूरी प्रोसेस रहेगी। यहाँ पे जो आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है, यहाँ अपनी प्लेस डालनी है और यहाँ पे डेट फिल करनी है, ठीक है। तो ये जो है उसकी पूरी प्रोसेस रहेगी आपके ट्रेवल अलाउंसेस फॉर्म की, ठीक है। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। और यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए तीस किलोमीटर जो आपका एग्जाम सेंटर दूर होना चाहिए या उससे ज़्यादा दूर होना चाहिए, तभी आप लोगों को जो है ट्रेवल अलाउंसेस मिलेगा। तो आई होप आप लोगों को सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। आप लोगों को मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। देखिए आपको जो है कलर फोटोकॉपी लगेगी एडमिट कार्ड की, ठीक है, कलर प्रिंट, ठीक है ना। ई एडमिट कार्ड की आपकी कलर प्रिंट चाहिए आपका। उसके बाद में जो है आप लोगों को वही फोटो आईडी लगेगी जो कि आप लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम में भरी थी। जैसे कि आप लोगों ने आधार कार्ड भरा होगा, ठीक है, या फिर आप लोगों ने कौन सी चीज़ भरी आप लोग देख लीजिएगा, पैन कार्ड वगैरह, ठीक है, वो चीज़ आप लोगों की लगेगी। और उसके बाद में अगर आप लोग S C S T candidate हो तो आप लोगों को अगर ट्रैवल अलाउंसेस चाहिए, ठीक है, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि आपकी मैंडेटरी ही है, ठीक है, अगर आप लोगों को चाहिए तो आपका जो है फॉर्म फिल होना चाहिए ट्रैवल अलाउंसेस का। और उसके बाद में जो है आपके पास एस सी और एस टी का जो है सर्टिफिकेट और उसकी फ़ोटोकॉपी आपके पास होनी चाहिए, दो फोटोकॉपी, ठीक है, जो कि सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए। तो आई होप आप लोगों के सारे डाउट्स जो है वो क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट बचा है तो आप लोग जो है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट में मुझे पूछ सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।